Hello everyone, I hope you are all very well. क्या आप जानते हैं, उबलते पानी में नमक डालो, चीनी डालो, मटर डालो और 2 मिनट में तैयार है 6 महीने के लिए हरे भरे मटर। मटर का सीजन ख़त्म होने को है और यही टाइम है मटर को स्टोर करने का। तो आज मैं अपना तरीका शेयर कर रही हूँ जिसमें ना घंटों फैलाना है ना सुखाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने 1.5 किलो मटर को छील लिया है, जिसमें करीब आधा किलो दाने निकले हैं। इसको अच्छे से चेक कर लें, कोई भी दाना खराब नहीं होना चाहिए। अब गैस पर 1.5 लीटर पानी उबलने के लिए रख दिया है। पानी की उबाल आने पर इसमें 1.5 चम्मच नमक और 1.5 चम्मच चीनी ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें मटर के दानों को डाल देंगे। गैस को मीडियम टू हाई रखेंगे, हाई से थोड़ा कम और मीडियम से थोड़ा ज़्यादा, और ढक करके एक उबाल आने तक बॉईल करेंगे। उबाल आने पर मटर को तुरंत ही स्ट्रेनर में पलट देंगे और गरम-गरम ही फटाफट से जिप पाउच में पैक कर देंगे और तुरंत ही फ्रीज़र में रख देंगे। जब भी आपको मटर यूज़ करने हो, फ्रीज़र से पैकेट को निकालिए, जितने मटर लेने हैं लीजिए और बाकी वापस पैकेट को पैक करके फ्रीज़र में रख दीजिए। देखा ना फ्रेंड्स, कितना इजी तरीका है मटर को प्रिजर्वेटिव करने का, और ये आराम से 6 महीने तक चलते हैं। इस बार मेरे तरीके से मटर को प्रिजर्व करिए और अपना अनुभव ज़रूर शेयर कीजिए। Please like, share and subscribe. Thank you for watching my video. Bye bye, take care.